सत्यम शिवम सुंदरम देवों के देव महादेव जो तीनों लोकों के स्वामी है जो श्रिष्टि का अधार है आदी है और अंत जिन से है उसी भगवान भोले नात की एक कता आज हम आपको सुनाएंगे जो कता ये साबित करती है कि भगवान भोले नाती इस श्रिष्टि के अधार है उन्ही से ये संसार है जिसकी कृपा से पत्ते हिलते हैं जिसकी कृपा से चुडियां चहकती है जिनकी कृपा से सूरज उखता है और जिनकी कृपा से रात हो जाती है और कहते हैं न आकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चांडाल का काल भी उसका क्या करे जो भक्त हो महाकाल का तो चलिए सुनते हैं इस पावन संगीत में कता को रवीराज की सुमुधर आवाज में शिव जी है स्रिष्टी के आधार सत्य ही शिव है शिव ही सुन्दर सत्य ही शिव है शिव ही सुन्दर शिव से ही संसार शिव जी है स्रिष्टी के आधार शिव जी है स्रिष्टी के आधार शिव जी है स्रिष्टी के आधार ब्रम्ह बिष्णो संग आए देख शिव जी मुस्काए शिव जी है स्रिष्टी के आधार दोनों को आसन देकर वो आधर सहित बिठाए ब्रम्ह जी शिव से बोले राज वो दिल का खोले दोनों में कौन बड़ा है बता दो हे बम भोले आप जो कह देंगे हम दोनों कर लेंगे स्वीकार शिव जी है स्रिष्टी के आधार शिव जी है स्रिष्टी के आधार एक वक्ती बात है जब ब्रह्मा जी को ये अंकार हो गया था कि मैं बड़ा हूं ब्रह्मा देव ने कहा कि इस शिव रिष्टी को रचने वाला मैं हूं इसलिए मैं बड़ा हूं विश्णू जी ने कहा इस शिव रिष्टी का पालनहार मैं हूं इसलिए मैं बड़ा हूँ दोनों में से कौन बड़ा है इस विवात को सुलजाने के लिए दोनों शिवजी के पास पहुँचे तो भोले नात ने इस विवात को सुलजाने के लिए एक स्टंबलिंग स्तापित किया और ये शर्ट रखी के जो इसके आदी और अंत का पता लगा लेगा मैं उसी को सर्वशेष्ट मानूंगा और ये सुनते ही भ्रम्मा जी और विश्णु जी उस स्तंबलिंग के आदी और अंत का पता लगाने निकल पड़े आगे क्या हुआ? विश्णु जी खोज के हारे पता लगने ना पाए अंत में हार मान कर विश्णु जी वापस आए अंत में हार मान कर विश्णु जी वापस आए ब्रम्हा भी ढूंड न पाए वो मन ही मन पच्चताए विष्णुगर ढूंड लिये तो वो हमसे बड़ा हो जाए कौन उपाए करो ब्रम्हा जी करने लगे विचार शिब जी है स्रिष्टी के आधार भगवान विष्णु ने बदा लोग जाकर स्तंबलिंग के आधी और अंत को खोजने का बहुत प्रयतन किया लेकिन असफल रहे और अंत में हार मान कर शंकर भगवान के पास आकर तूनों हाथ जोड़ कर भोले कि हे भोले आपकी महेमा अपार है आपके आधी और अंत का खोज करना हमारे वश्की बात नहीं हे प्रभु आप तो आधी अनाधी अनामे अभी चल और अविनाशी है आपका पता लगाना तो असंभव है लेकिन दूसरी तरफ भ्रह्मा जी सोचते हैं कि मैंने पता नहीं लगाया लेकिन अगर विश्नु ने पता लगा लिया तो क्या होगा वो मुझसे बड़ा हो जाएगा ऐसा सोच कर भ्रह्मा जी ने क्या किया और कैसे किया आईए सुनते हैं केवडा के फूल को देखे ब्रह्मा मन में हर शाए केवडा के फूल से अपनी वो सारी बात बताए किवडा के फूल से अपने वो साड़ी बात बताए ब्रम्ह किवडा संग आए महादेव को समझाए किवडा को मस्तक पे चड़ा कर संग मिलाए कौन बड़ा है अब तो बताएं करके सोच विचार शिव जी हैं स्रिष्टी के आधार ब्रह्मा जी तो पता लगा नहीं पाए लेकिन जूट बोलकर और जूट को सत्य साबित करने के लिए केवडा के फूल को कवा बना कर प्रस्तुप किये और ब्रह्मा जी के साथ साथ केवडा के फूल ने भी जूट बोल दिया के ब्रह्म देव ने स्तंबलिंग के आधी का पता लगा लिया और मुझे वहाँ चड़ा कर अपने साथ लेकर आ रहे हैं और इस जूट को सुनकर देवो के देव महा देव भगवान शंकर क्रोदित हो गए और जूट तो जूट था भगवान से इस रिष्टी में भला कोई जूट चुपा है इस जूट को सुनके भगवान शंकर क्रोधित हो गए और इस जूट को पकड़ के उन्होंने सत्य की रक्षा के लिए अब क्या कदम उठाया आईए सुनते हैं हुए क्रोधित त्रि पुरारी गर्ज ना हुई है भारी चूटा अस्तंभ लिंग तो प्रकटे भैरव अवतारी शिव ने आदेश दिया है ब्रह्म्हा के सिर को उड़ाओ काट के लाओ भैरव तनिक ना देर लगाओ श्राप दिये के वड़ा को पूजा में ना कोई करे स्विकार शिव जी है स्रिष्टी के आधार प्रिये श्रोताओं इसी प्रकार ये साबित हुआ कि भगवान शंकर से कुछ नहीं छुपा है और भगवान विष्णू और भ्रह्मा जी भी इस बात को मान गए कि भूले नाथ से इस श्रिष्टी में कुछ नहीं छुपा इस कथा से ये साबित होता है कि भूले नाथ इस श्रिष्टी का हर रूप जानते हैं हर रंग जानते हैं इस श्रिष्टी में उनसे कुछ नहीं छुपा और वो सकते पिचलने की राह उठाते हैं जै भूले नाथ